आज मैं प्याज से बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाऊँगी। चलिए बनाते हैं recipe. Hello friend, Anita creation में आपका स्वागत है। प्याज लेंगे। प्याज को मैं छील ली हूँ। देखिए इस तरह से इसको कट करूँगी। एक चाकू लूँगी, चाकू से इस तरह से कट करूँगी। जितना पतला पतला कट हो उतना अच्छा है। आप जितना पतला कट कर सके उतना ही अच्छा होगा। इस तरह से कट कर लूँगी सभी प्याज को। देखिए मैं कट कर ली हूँ। हल्का हल्का हाथ से मसल देंगे, मसल कर अलग अलग कर लेंगे इस तरह तरह से। देखिए अलग अलग हो गया है। अब मैं इसमें बेसन डालूँगी। चना का बेसन है, चावल का पाउडर है, पिसा हुआ चावल है, इसे मैं डालूँगी। इसको डालने से और क्रिस्पी होगा। हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, गरम मसाला डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, ये आप पे डिपेंड है। गरम मसाला को स्किप भी कर सकते हैं। लहसुन पेस्ट डालेंगे, डालकर सभी को मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी डालकर मिक्स करेंगे इस तरीके से। थोड़ा और पानी डालेंगे। पानी हल्का हल्का ही डालेंगे, एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो गीला हो जाएगा। हल्का हल्का डालकर आवश्यकता अनुसार यूज करेंगे। इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा और पानी पड़ेगा, डालकर मिक्स करेंगे। ना ज़्यादा गीला करेंगे और ना ही ज़्यादा ड्राई रखेंगे। देखिए इस तरह से रखेंगे, मिक्स हो गया है। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई को गैस पर रख के उसमें तेल डाल लेंगे।
जब तेल गर्म हो जाएगा तो बेसन और प्याज का मिक्सचर डालेंगे। चलिए देख लेते हैं तेल गर्म हुआ कि नहीं, हो गया है। अब बेसन और प्याज का घोल डालेंगे, चम्मच से डालेंगे।
इस तरह से चम्मच से डालेंगे। मैं दोनों तरह से आपको डालकर दिखाऊंगी, फिर मैं हाथ से भी डालूंगी।
आपको जो इजी लगे उस तरह से बना लीजिए। हाथ से अगर इजी है तो हाथ से बना लीजिए, चम्मच से अगर इजी लगता है तो चम्मच से ही डालकर बनाइए। देखिए मैं अब हाथ से डालकर दिखा रही हूँ। इस तरह से डालेंगे। हाथ को थोड़ा सा ऊपर ही रखेंगे, तेल में टच नहीं करेंगे, नहीं तो हाथ जल जाएगा, इसलिए सावधानी से
डालिएगा। एकदम कुरकुरा पकौड़ा बनकर तैयार होगा। मैं डाल दी हूँ, देखिए सभी को। पकौड़ा बनाना इतना आसान है कि आप तुरंत झटपट बना लीजिएगा। बिना कोई मेहनत, बिना झंझट पकौड़ा बनकर तैयार हो जाएगा।
खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बनाना भी बहुत आसान है, झटपट बन भी जाता है। चलिए चेक कर लेते हैं हुआ कि नहीं। हो गया है, एक साइड हो गया है। अब सभी को पलट देंगे, दूसरा साइड भी पलट कर फ्राई करेंगे। इस तरह से सभी को पलटेंगे। मैं सभी को पलट दी हूँ। अब दूसरा साइड भी फ्राई करेंगे। जब ये फ्राई हो जाएगा तो निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा देखने में लग रहा है, जितना अच्छा देखने में लग रहा है उससे ज़्यादा अच्छा खाने में लगता है। बारिश के दिनों में पकौड़ा खाने का अलग ही अपना मज़ा है। बारिश हो और पकौड़ा ना बने ऐसा कैसे हो सकता है। पकौड़ा के साथ अगर चाय मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। इस पकौड़ा फ्राई हो गया है, चलिए चेक कर लेते हैं। पकौड़ा को निकाल लेंगे, तेल गाड़ कर अच्छे से इस तरीके से निकालेंगे।
पकौड़ा फ्राई हो गया। देखिए कितना अच्छा फ्राई हुआ है। ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करेंगे, बाकी बचा हुआ भी इसी तरह से पकौड़ा बना लेंगे। देखिए पकौड़ा बनाना कितना आसान है ना। इस तरीके से सभी को फ्राई कर लिए हैं। प्याज का पकौड़ा बनकर तैयार है। पकौड़ा आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आई होप आपको पकौड़ा पसंद आए हो। पकौड़ा पसंद आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एक लाइक भी कर दीजिएगा। हाँ दोस्तों, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.